स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं ICAR UG के स्टूडेंट्स के बारे में। जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट हो चुका था, अब आगे का जो प्रोसेस बचा और साथ ही साथ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जिनको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ है उन्हें अब कितना और वेट करना है जिससे कि उन्हें भी इस साल 2023 में गवर्नमेंट सीट अलॉटमेंट हो जाए। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं, ये वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक एंड डियर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम बात करें आईसीआर के फर्स्ट राउंड का। आईसीआर का फर्स्ट राउंड का रिजल्ट जारी हो चुका था। उसके बाद में आपका 19 तारीख को आपका रिजल्ट है वो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आया था और अभी जो न्यू शेड्यूल आया है, न्यू शेड्यूल आपका रिलीज किया गया है, उसके अकॉर्डिंग ज़्यादा वेट आपको नहीं करना है। सेकंड राउंड का रिजल्ट भी जल्द आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी होने वाला है, जिसपे आप अपना एप्लीकेशन लॉगिन करके वहाँ से देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हम बात करेंगे जितने भी स्टूडेंट्स हैं यूजी के अभी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का, ठीक है, सभी स्टूडेंट्स का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन चल रहा है। जिनको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट हुआ है तो वो स्टूडेंट्स डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कल 24 तारीख तक आप जो है अपलोड कर सकते हो, 24/10/2023 तक अपलोड कर सकते हो। यदि आप सभी ने अपलोड नहीं किया है तो जल्दी से जाइए अपलोड कर लीजिए। उसके बाद अपलोड करने के लिए दोबारा आपसे नहीं दिया जाएगा। ओके, उसके बाद में आपका वेरिफिकेशन चलेगा। वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद, ठीक है, जैसे कि हम न्यू रीशेड्यूल आया था उसमें आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको फिर से आपका, ठीक है, जो fees payment है दस हज़ार रुपये, ठीक है, वो पे करना होगा। दस हज़ार रुपये पेमेंट करने के बाद वो आपकी ये जो पेमेंट है आपका, जब आप एडमिशन लेने जाएंगे तो टोटल फीस में से, फीस स्ट्रक्चर का मैंने वीडियो बना दिया है, टोटल फीस में से आपका ये दस हज़ार रुपये माइनस हो जाएगा और वो आपको जो भी कॉलेज या जो भी इंस्टीट्यूट अलॉट होगा उसमें से आपको उन्हें आईसीआर दे देगा, जिससे आपका माइनस हो जाएगा। ओके, अब जिन स्टूडेंट्स को सीट नहीं मिली है उनको तीन तारीख तक, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो तीन तारीख तक आप तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस तक शाम पाँच बजे तक वेट करना है आपको। इस टाइम पे आपका रिजल्ट है वो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे आपको भी सीट मिल जाएगी जिनको सीट अभी नहीं मिली है। जैसे कि कट ऑफ की भी बात करेंगे तो यहाँ पे मान लीजिए कि जिन कट ऑफ है बीएससी एग्रीकल्चर का यदि चार हज़ार गया तो अब आपको पाँच हज़ार तक सीट अलॉट मिलने के बीएससी एग्रीकल्चर या 6000 तक भी सीट मिलने के चांसेस हैं। बस आपको इंतजार करना है। और जिन स्टूडेंट्स को, ठीक है, मान लीजिए फर्स्ट फर्स्ट राउंड में कोई भी कोर्स अलॉट हुआ है और उन्हें बीएससी एग्रीकल्चर चाहिए, मान लो फिशरीज अलॉट हुआ है या फॉरेस्ट्री अलॉट हुआ है, तो आपका अपग्रेड करने का ऑप्शन है वो कब तक आएगा? तो अपग्रेड करने का जो ऑप्शन है लगभग आप मान के चलो तो 30 तारीख तक आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन उससे पहले आपको fees payment करना होगा। वो fees payment आपका दस हज़ार रुपये रहेगा। दस हज़ार रुपये करने के बाद आप फीस जो है अपग्रेड कर सकते हो। तो ठीक है, तो आपको इंतज़ार करना है तीस तारीख तक। तीस तारीख के बाद अपग्रेड का ऑप्शन आपका जनरेट हो जाएगा और वो आपका उसके बाद में ऊपर की जो चॉइस फिलिंग है, जो भी आपने चॉइस फिलिंग रखी है उसमें यदि ऊपर बीएससी एग्रीकल्चर लगा हुआ है और उसके साथ ही साथ इंडिया की सारी मैक्सिमम जो कॉलेजेस हैं और आपकी रैंक थोड़ी सी नीचे भी है तो वहाँ पे आपको सीट मिलने के चांसेस हो जाएंगे। तो अभी आपको इंतज़ार करना है तीन तारीख तक सेकंड राउंड के रिजल्ट के लिए। अपग्रेड यदि आपको करना हो तो अपग्रेड है वो तीस तारीख तक होगा। ओके, अपग्रेड की डेट मैंने यहाँ पे मेंशन कर दी है, तीस तारीख तक यहाँ पे जो है आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे लिंक जनरेट हो जाएगा। जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, जब आपका यूनिवर्सिटी के द्वारा आपको एडमिशन है, फिजिकल वेरिफिकेशन है, ऑनलाइन फिजिकल वेरिफिकेशन है, कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो इतना इंतजार आपको करना होगा। और जो भी स्टूडेंट्स को अभी तक एडमिशन नहीं मिला तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स है रेडी रखें, जैसे आपको जो है रिजल्ट आएगा उसके बाद आपको भी जो है छः तारीख तक डॉक्यूमेंट्स अपलोड ऑनलाइन करना होगा। मतलब तीन दिन का ही आपको समय दिया गया है, यहाँ पे ज़्यादा टाइम मिला क्योंकि यहाँ पे हॉलीडे चल रहा था। ओके, तो यहाँ पे आपको छः तारीख तक टाइम दिया जाएगा और उसमें आपको सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। सात तारीख से आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ वैसे वेरिफिकेशन की बात करें तो वेरिफिकेशन की जो अपडेट है वो आपके जो है उस पर आपके जो भी आपका यूज़र आईडी है और उसके बाद पासवर्ड से आप लॉगिन करोगे, आपका पोर्टल ओपन होगा, वहीं आपको दिखाई देगा। तो 25 तारीख से आपका जो है यहाँ पे वेरिफिकेशन होने लग जाएगा। 27 तारीख तक आपको अपडेट है वो आने लग जाएगी आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो 27 तारीख तक आपको इंतज़ार करना होगा, उसके बाद आप पेमेंट करके वेरिफिकेशन कंप्लीट करवा सकते हो। तो चलिए आज आपको सभी चीज़ें पता लग गई होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जिन स्टूडेंट्स को सीट नहीं मिला है वो तीन तारीख तक और वेट कर लीजिए, आपको भी सीट अलॉटमेंट हो जाएगी। अपग्रेड करने का ऑप्शन तीस तारीख के बाद में आ जाएगा और उसके साथ ही साथ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का फर्स्ट राउंड का लास्ट डेट है चौबीस तारीख है। तो ये सारी अपडेट्स देने के लिए आज इस वीडियो को बनाया गया है और I hope कि आपको बहुत पसंद आया होगा। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। यदि कोई भी डाउट हो, कोई भी आपको कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए, आपके रिप्लाई सभी स्टूडेंट्स के दिए जाएंगे। और साथ ही साथ आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।